रेड इंडिकेटर जल चुका है। अब मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और आपको देखने को मिलेगा जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है या नहीं। देखिए माइक्रोमैक्स लिखा आ चुका है। पहले क्या आ रहा था कि एक बार माइक्रोमैक्स लिखा आ जाता था, फिर इसका कोई भी हमें डिस्प्ले कुछ भी नहीं दिखाई देता, लेकिन इसके अंदर जो साउंड था वो बिल्कुल प्रॉपर था। अभी हमारे पास नमस्कार दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर आपको और एक टीवी का प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाऊंगा जो कि एक अनोखा प्रॉब्लम है। सबसे पहले प्रॉब्लम को समझ लीजिए, उसके बाद मैं आपको उसका रिपेयरिंग करने का प्रोसेस बताऊंगा। ये जो हमारे सामने अभी टीवी रखा हुआ है, ये एक माइक्रोमैक्स का 32 इंच LED TV है। इसके अंदर ये प्रॉब्लम है कि इसके अंदर पावर देने के बाद इसके जो लोगो है ये एक बार के लिए आती है, एक सेकंड के लिए, उसके बाद पिक्चर हमें नहीं दिखाई देता है। लेकिन इसका जो साउंड है बिल्कुल प्रॉपर ओके है, साउंड के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हो।
और तैतालीस इंच यानी कि 43 इंच इन तीन वेरिएंट में पैनल अवेलेबल है। कुछ दिन पहले तक हमारे पास 24 और
देखा आपने, इसके अंदर साउंड सही है लेकिन पिक्चर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो जब भी हमारे पास कोई इस टाइप का प्रॉब्लम को लेकर टीवी को रिपेयरिंग करने के लिए आते हैं तो हमारे दिमाग में तीन क्वेश्चन आ जाती है इसको रिपेयरिंग करने से पहले। पहला क्वेश्चन ये आ जाती है कि इसका बैकलाइट खराब हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन ये आ जाती है कि इस बैकलाइट को चलाने के लिए जो ड्राइविंग सेक्शन होता है वो भी खराब हो सकता है। उसके बाद हमारे पास और एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन आती है वो आती है कि इसके अंदर जो रेगुलेटिंग ड्राइविंग सेक्शन होता है उसके अंदर जो छोटे-छोटे 8 पिन का आईसी लगे होते हैं वो भी खराब हो सकती है। तो इसको हमें पता चलेगा इसको खोलने के बाद ही। तो चलिए इसको खोल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप एक टेक्नीशियन हो तो इस वीडियो को आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको यूनिक इन्फॉर्मेशन मिलेंगे, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैंने पहले कभी नहीं बनाया हूँ। लेकिन मैं इस टाइप का प्रॉब्लम को काफी बार सॉल्व कर चुका हूँ, लेकिन उसका ऊपर वीडियो बनाने के समय नहीं मिला था। इसलिए आज के इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में प्रैक्टिकली आपको समझा के इसको रिपेयर करूंगा। चलिए चलते हैं हमारे टेबल पर।
ये है दोस्तों हमारा टीवी जो कि माइक्रोमैक्स कंपनी का है और इसके अंदर जो प्रॉब्लम मैं आप लोगों को बताया कि एक बार बैकलाइट जल के बंद हो जाती है, लेकिन इसके अंदर ग्राफिक्स और साउंड जो है बिल्कुल प्रॉपर हमें देखने को मिलता है। तो अभी फिलहाल के लिए इसके अंदर मैंने एसी सप्लाई दे के रखा हूँ। अभी मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और आप देखिएगा इसके डिस्प्ले पर इसका जो लोगो है वो आपको दिखाई देगा एक बार, यानी कि एक सेकेंड के लिए। उसके बाद ये यहाँ पे देखिए माइक्रोमैक्स लिखा है और फिर से चला गया है। और अभी देखिए माइक्रोमैक्स लिखा हुआ है और इसके अंदर मैंने सेट टॉप बॉक्स को चला के रखा हूँ, यानी कि कनेक्ट करके रखा हूँ। देखिए पीछे जो है आपको देखने को मिल रहा है ग्राफिक्स चल रहा है। अभी मैं साउंड भी सुना के दिखा देता हूँ, मैं साउंड आपको बढ़ाता हूँ अपने सेट टॉप बॉक्स का, आपको देखने को मिलेगा साउंड।
और 43 इंच यानी कि 43 इंच इन तीन वेरिएंट में पैनल अवेलेबल है। कुछ दिन पहले तक हमारे पास 24 और
सुन लिया दोस्तों कि इसके अंदर जो बैकलाइट एक बार जलती है फिर बंद हो जाती है। तो इस टीवी को रिपेयर करने के लिए हमें इस टीवी को अब ओपन करना पड़ेगा। उसके बाद हमें देखना पड़ेगा कि इसके अंदर खराब कहाँ पर है।
इस टीवी को खोलने से पहले इसका मॉडल नंबर देख लीजिए। माइक्रोमैक्स का ये टीवी है और इसका मॉडल नंबर आपको यहाँ पे साफ साफ दिखाई देगा, three two K I P S eight one zero H D I इसका मॉडल नंबर है। तो इसका सॉफ्टवेयर भी हम कॉपी करके अपने वेबसाइट पर डाल दूंगा। जो लोग टेक्नीशियन है, अगर इस मॉडल का सॉफ्टवेयर आपको जरूरत है तो आप हमारे वेबसाइट से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। हमारे पास जितने भी टीवी आते हैं रिपेयरिंग होने के लिए, चाहे वो एंड्रॉयड हो या स्मार्ट हो, सारे टीवी का सॉफ्टवेयर को कॉपी करके हम अपने वेबसाइट पर डालता हूँ ताकि आप लोगों को फ्री में वो डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाए। टीवी को खोलने के बाद इसके अंदर हमें कुछ इस प्रकार से नज़ारा देखने को मिला है और इसके अंदर एक यूनिवर्सल मदरबोर्ड लगा हुआ है जिसका number T P dot V S P eight one six इसके अंदर मदरबोर्ड लगा हुआ है। तो मैं आप लोगों को क्या बताया कि इस प्रकार का अगर प्रॉब्लम किसी भी टीवी के अंदर आएंगे तो हमारे को सबसे पहले तो बैकलाइट ड्राइवर सेक्शन को चेक करना होता है और खास करके जो बैकलाइट ड्राइवर सेक्शन का जो वोल्टेज रेगुलेटिंग सेक्शन होता है वो वाला। तो हमने इसके अंदर जब चेक करा या पहली बार मैंने देखा तो कुछ चीजें जो है मुझे एबनॉर्मल लगा है, यानी कि जो नॉर्मल पोजीशन में होता है उससे थोड़ा सा हट के लगा है। पहले देखिए ये वाला जो कैपेसिटर है थोड़ा सा ऊपर की तरफ बम्प हो चुका है, यानी कि फूल चुका है। और उसके बाद ये एक छोटा सा कैपेसिटर देखिए नीचे तरह फूल चुका है, नीचे साइड देखिए ये बाहर आ चुका है। इसको खोलने के बाद ही हमें पता चलेगा। उससे पहले देखिए कि इसके अंदर जो पैनल लगा हुआ है एलजी का बहुत ही बेहतरीन एक पैनल लगा हुआ है, जो कि मैं किसी भी टीवी का पैनल को रिप्लेसमेंट करने के समय यही वाला पैनल को इस्तेमाल करता हूँ, जो कि इसके साथ एक टिकॉन भी लगे होते हैं। तो बहुत ही अच्छा इसका पिक्चर क्वालिटी हमें देखने को मिलेंगे। लेकिन हमारा जो प्रॉब्लम है ये बैकलाइट के अंदर आती है और मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से इसका बैकलाइट सही होना चाहिए, बैकलाइट ड्राइवर सेक्शन के अंदर ही प्रॉब्लम है। तो अभी जो हमें सीधा सीधा जो चीज़ देखने को मिल रहा है, जो एबनॉर्मल मुझे लग रहा है, इन दोनों कैपेसिटर को हम चेंज करेंगे और इसके जगह पे हम कौन सा कैपेसिटर लगाएंगे ये भी आपको पता चलेगा, क्योंकि सेम टू सेम कैपेसिटर हमें मार्केट से देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर ज़्यादातर दोस्तों 63 या 50 वोल्ट का और 330 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर लगे होते हैं और यहाँ पे जो कैपेसिटर लगे होते हैं ये तो इजीली मिल जाती है मार्केट से। अभी चलिए बोर्ड को बाहर निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इन दोनों कैपेसिटर के जगह हम कौन सा कैपेसिटर लगा सकते हैं। और इन दोनों कैपेसिटर को चेंज करने के बाद भी अगर हमारा बैकलाइट का इशू सॉल्व नहीं होता है तो हम दूसरा प्रोसेस को फॉलो करेंगे, जो मैंने आप लोगों को पहले ये बता दिया हूँ वीडियो के स्टार्टिंग में।
तो देखिए जो मेरे दिमाग में आया था वही चीज़ हुआ कि ये हमारा अंदर से यानी कि नीचे तरफ से ये बम्प हो चुका है, यानी कि धगल चुका है, और उसके साथ ये वाला जो है ऊपर की तरफ धगल चुका है, यानी कि बम्प हो चुका है, जो कि हमें ये अभी नॉर्मल पोजीशन में नहीं लग रहा है। तो अभी मैं इन दोनों को खोलता हूँ और खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इन दोनों कैपेसिटर का वैल्यू कितना है। उसके बाद हम इसके जगह पे इसका इक्विवेलेंट कौन सा लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से चलेंगे, वो भी आपको पता चल जाएगा। ये देखिए ये वाला जो कैपेसिटर है दोस्तों, ये 330 यूएफ और 35 वोल्ट का लगा हुआ है। तो आप यहाँ पे 50 वोल्ट 470 यूएफ का लगा सकते हो। तो हमारे पास कौन सा मौजूद है ये हम देखेंगे। अगर हमारे पास कैपेसिटर नहीं रहता है तो हम दूसरे बोर्ड से निकाल के लगाएंगे। उससे पहले और एक जो कैपेसिटर है यहाँ पे खुला हुआ वो भी हम निकालेंगे, ये वाली जो कि 5 वोल्ट के लिए होता है। 5 वोल्ट का जो कैपेसिटर है ये भी खुल चुका है। तो इसको खोलने के लिए यहाँ पे देखिए इन दोनों, तो यहाँ पे देखिए ये वाली जो कैपेसिटर का वैल्यू है 10 वोल्ट का है और 470 यूएफ का है, यानी कि 470 माइक्रोफैराड और 10 वोल्ट का लगा हुआ था। ये वाले कैपेसिटर खास करके जो हमारा 5 वोल्ट का सप्लाई होता है वहाँ पे लगे होते हैं। तो नीचे साइड से देखिए ये बाहर आ चुका है इसका सपोर्ट। तो अब इसके जगह पे हम सेम टू सेम कैपेसिटर मिलता है कि नहीं, उससे पहले यहाँ पे जो होल थे उन होल को हम ठीक कर लेंगे, नहीं तो हम दोबारा इस कैपेसिटर को नहीं लगा पाएंगे। तो अब हम इसके जगह पे इक्विवेलेंट कैपेसिटर को लगाएंगे। पहला जो कैपेसिटर है हमारा ये है 35 वोल्ट 330 यूएफ का है। तो हम देख लेते हैं कि हमारे पास 330 और 35 वोल्ट का कैपेसिटर है कि नहीं। तो हमारे पास यहाँ पे देखिए 470 यूएफ 35 वोल्ट का है। तो यहाँ पे मैं एक पीस निकाल लूंगा। ये देखिए 470 माइक्रोफैराड एंड 35 वोल्ट यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से चल जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलेगा। और दूसरा था हमारे पास ये वाला 10 वोल्ट 470 यूएफ, तो हम इसके जगह पे कौन सा लगाएंगे। यहाँ पे देखिए हमारे पास है 16 वोल्ट 470 यूएफ, ये भी चल जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलेंगे। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि हमारे को जो कैपेसिटर सेम वैल्यू का ना मिले तो उसके जगह पे हम किस किस टाइप का कैपेसिटर्स को लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए दोनों ये न्यू कैपेसिटर, ये हमारा दोनों पुराने कैपेसिटर्स। तो इसको मैं फेंक देता हूँ और इसके जगह पे जो जहाँ पे लगा हुआ था 5 वोल्ट के जगह हम यह 16 वोल्ट और 470 यूएफ का कैपेसिटर को लगाएंगे। ये जो जगह दिया गया है 5 वोल्ट के लिए, तो यहाँ पे लगा देता हूँ पॉजिटिव और नेगेटिव को देखते हुए ये चला गया है। और उसके बाद हम यहाँ पे देखिए जो बैकलाइट को ड्राइव करने के लिए वोल्टेज को बनाने के लिए स्टार्टिंग में ज़रूरत पड़ती है, ये हमारा हो गया। तो इसको हम यहाँ पे लगा देता हूँ पॉजिटिव और नेगेटिव को देखते हुए।
तो अब मैं इसको पीछे साइड से इसको सोल्डर कर देता हूँ यहाँ पे। और मेरे ख्याल से ये जो प्रॉब्लम था, ये दोनों प्रॉब्लम सॉल्व होना चाहिए इन दोनों कैपेसिटर्स को बदलने के बाद, क्योंकि हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से कैपेसिटर्स के वजह से ही ऐसा हमें प्रॉब्लम देखने को मिलता है हमेशा। हमारा काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब बारी आती है इसको टेस्ट करने का। तो टेस्ट करने के लिए जो मदरबोर्ड जहाँ पे फिक्स करा हुआ था, ये मैं अभी टेम्पोररी फिक्स कर लेता हूँ ताकि हम चेक कर सकूँ कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। अगर हम परमानेंटली फिक्स कर देंगे तो दोबारा प्रॉब्लम अगर हमें देखने को मिले तो उस समय बहुत ही दिक्कत हो जाएंगे। इसीलिए पहले टेम्पररी मैं इसको फिक्स करता हूँ दो स्क्रू लगा के। अब मैं इसका सारे कनेक्शन को मैं कर लेता हूँ एक बार। पहले पावर कॉर्ड, सबसे पहले जो ज़रूरी है ये इसका बैकलाइट और स्पीकर को भी अगर लगा लेता हूँ। और उसके बाद सबसे ज़रूरी है हमारा एल वी डी एस एक केबल। उसके बाद जो हमारा ज़रूरी इंडिकेशन के लिए ये इंडिकेटर का कनेक्शन और फ्रंट पैनल का कनेक्शन। तो हमारा पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसके अंदर एसी सप्लाई देके एक बार चेक कर लेता हूँ कि हमारा बैकलाइट जलने का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है या नहीं। इसके लिए मैं डायरेक्टली एसी सप्लाई इसके अंदर देता हूँ। तो टीवी के अंदर टेस्टिंग के लिए मैंने सप्लाई दे दिया हूँ एसी सप्लाई। अब यहाँ पे देखिए हमारा रेड जो इंडिकेटर है ये जल चुका है। यहाँ पे देखिए रेड इंडिकेटर जल चुका है। अब मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और रिलीज करने के बाद हमें पता चलेगा कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। यहाँ पे यूनिवर्सल रिमोट के जरिए मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और आपको देखने को मिलेगा जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है या नहीं। देखिए माइक्रोमैक्स लिखा आ चुका है। पहले क्या आ रहा था कि एक बार माइक्रोमैक्स लिखा आ जाता था, फिर इसका कोई भी हमें डिस्प्ले कुछ भी नहीं दिखाई देता, लेकिन इसके अंदर जो साउंड था वो बिल्कुल प्रॉपर था। अभी हमारे पास देखिए नो सिग्नल का मैसेज भी आ चुका है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सक्सेसफुली सॉल्व हो गया है। अगर इन दोनों कैपेसिटर्स को बदलने के बाद भी अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो हमारा जो दूसरा प्रोसेस था वो बैकलाइट ड्राइविंग सेक्शन के अंदर जो मॉसफेट लगे होते हैं और जो आईसी लगे होते हैं यहाँ पर, इन दोनों को भी हमें चेंज करके देखना होता है। और उसके बाद भी अगर प्रॉब्लम नहीं होता तो लास्ट में हमें बैकलाइट को चेक करना होता है। लेकिन हमारे दोनों कैपेसिटर्स को बदलने के बाद ही हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अभी मैं इसको सारे कनेक्शन कर देता हूँ, फुल असेंबल कर लेता हूँ। उसके बाद इसके अंदर आपको पिक्चर चला के दिखाता हूँ कि कैसा पिक्चर हमें देखने को मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा टीवी सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है और ये अभी डिलीवरी के लिए रेडी है। तो इस वीडियो के जरिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और जानने को भी मिला होगा कि हमारे टीवी के अंदर अगर एक सेकंड के लिए बैकलाइट जले उसके बाद बंद हो जाए तो उस प्रॉब्लम को हमें कैसे सॉल्व करना है। और आपको इसके साथ साथ ये भी सीखने को मिला है कि कैपेसिटर्स अगर सेम वैल्यू का हमें नहीं मिले तो उसके जगह पे हम कौन सा और कितने वैल्यू का कैपेसिटर्स को लगा सकता हूँ 5 वोल्ट के जगह पे और बैकलाइट ड्राइविंग के लिए जो 12 वोल्ट होता है उसके जगह पे। तो अगर आपके आसपास के मार्केट में इस टाइप का कंपोनेंट्स या एलसीडी led tv का कोई कंपोनेंट्स ना मिले या कोई पार्ट्स ना मिले तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से परचेस कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। उसके अलावा भी अगर आप गूगल पर जाके सर्च करोगे Deep Electronics Lab online store, वहाँ पे आपको एलसीडी led tv का सारे पार्ट्स खरीदने का लिंक मिल जाएंगे। ऑल ओवर इंडिया में अगर आप कहीं पे रहते हो सारे जगह पे डिलीवरी आपको मिल जाएंगे। अगर आपका जरूरत हो एलसीडी led tv का पार्ट्स तो आप जाके ऑर्डर कर सकते हो। उसके अलावा अगर आपको फ्री में किसी भी टीवी का सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़े, चाहे वो एंड्रॉयड हो या नॉर्मल हो, तो वो भी आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए आपको विजिट करना पड़ेगा Deep Electronics Lab dot com, जो कि हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो के अंदर बहुत कुछ सीखने को मिला है और जानने को भी मिला है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करिएगा, आपका कमेंट का रिप्लाई जल्द ही किया जाएगा। हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर वीडियो भी बना दिया जाएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल the best.